कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? मैं kinjal patel फ्रॉम Ashwamegh विद्यालय। विद्यार्थी मित्रों, गए वीडियो में हमने कक्षा चार के हिंदी विषय में चैप्टर नंबर एट चतुर चूहा कहानी का हमने अभ्यास किया था। अब हम आज चैप्टर एट चतुर चूहा के जो शब्दार्थ है और अभ्यास के जो प्रश्न है वो आज हम करेंगे। शब्दार्थ नाप यानी उसका मतलब होता है माप, झटपट यानी कि जल्दी जल्दी या फिर शीघ्र, कशीदा यानी कि कढ़ाई, गुजराती में भरत काम कहा जाता है, फुर्सत यानी कि अवकाश, गुजराती में उसे नवराश कहा जाता है, कचहरी, कचहरी यानी कि अदालत, सिपाही यानी कि सैनिक, कैंची यानी कि गुजराती में उसे क्या कहते हैं, कातर कहते हैं, कशीदाकार यानी कि सुई धागे से कपड़े पर बेल बूटा बनाने वाला, उसे क्या कहते हैं, कसीदाकार कहते हैं। अभ्यास में पहला प्रश्न है, ऊंची आवाज में पढ़िए और बोलिए। यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, वो आपको पढ़ना है और बोलना है। पहला है छ, च और च आधा और छ जुड़ा हुआ, तो इसका उच्चार कैसे होता है, छ, बराबर है। अभी इसका हमें शब्द में वो अक्षर दिया गया है स्वच्छ। क्या है, स्वच्छ, मच्छर, अच्छा, इच्छा, बराबर है। तो इस प्रकार आपको भी ये शब्दों का उच्चार करना है, पढ़ना है। दूसरा है उ, तो उसके ऊपर से जो शब्द दिए गए हैं वो हम पढ़ेंगे। बुलाऊंगा, पिटवाऊंगा, जाऊंगा। एक बार फिर से हम इन शब्दों को पढ़ेंगे। बुलाऊंगा, पिटवाऊंगा, जाऊंगा। ठीक है, यहाँ पर वो आया ना, आप देख सकते हैं। ठीक है, फिर है ई, तो उस पे से जो शब्द दिए गए हैं कढ़ाई, पढ़ाई, बधाई। क्या है शब्द, कढ़ाई, पढ़ाई, बधाई। फिर है ध्या, ध आधा और या जुड़ा हुआ, ध्या, अयोध्या, ध्यान, स्वाध्याय, अध्याय। कौन कौन से शब्द है, अयोध्या, ध्यान, स्वाध्याय, अब अध्याय। ठीक है, फिर है व्य, व आधा और य जुड़ा हुआ, व्य, व्यसन, व्यापारी, वायव्य, कर्तव्य।
व्यसन, व्यापारी, वायव्य, कर्तव्य। ठीक है तो आपको भी इस प्रकार पढ़ना है। अभी आगे का प्रश्न है प्रश्न नंबर दो। नीचे दिए गए चित्र का मौखिक वर्णन कीजिए। हमें यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, उसका हमें मौखिक वर्णन करना है। ठीक है तो इस चित्र में आपको क्या दिखाई दिख रहा है? तो इस चित्र में हमें एक स्कूल दिखाई दे रही है, बराबर है? स्कूल तो है, लेकिन कौन सी है? हाई स्कूल, बड़ी स्कूल है, बराबर है? जिसमें हाई स्कूल यानी कि बड़ी स्कूल, ठीक है? और वहाँ वहाँ नर्सरी से लेकर बारहवीं तक का अभ्यास मतलब कि नर्सरी से लेकर बारहवीं तक के क्लास वहाँ पर चलते हैं, ठीक है? उसे क्या कहते हैं? हाई स्कूल कहा जाता है, ठीक है? तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि एक बड़ी हाई स्कूल है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि उसका जो ये क्या है? मैदान है। क्या है? हाई स्कूल का ये मैदान है और उस मैदान में क्या है? तो बच्चे खेल रहे हैं। बच्चे कौन कौन सी गेम कौन कौन सा खेल खेल रहे हैं? तो बच्चे फुटबॉल, फिर बैडमिंटन, लॉन्ग जंप, फिर भाला फेंक आदि जो रमत है वो वह बच्चे खेल रहे हैं। और यहाँ पर जो उसका जो मैदान है, ग्राउंड जो है, उस पे लीली घास उगी हुई है, ठीक है। तो इस प्रकार आपको उसका मौखिक वर्णन करना है, ठीक है। और यहाँ पर हमें इस चित्र में लड़के और लड़के लड़के और लड़कियाँ दोनों खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। भी तीसरा प्रश्न है, सूचना के अनुसार अभिनय कीजिए। यहाँ पर आपको कुछ शब्द दिए गए हैं तो उन शब्दों के हिसाब से आपको अभिनय करना है। जैसे कि दौड़ना, आपको दौड़ने का अभिनय करना है कि आप कैसे, किस प्रकार दौड़ते हैं, ऐसा आपको अभिनय करना है। उसके बाद है तीर छोड़ना, तीर किस प्रकार छोड़ा जाता है उसका अभिनय आपको करना है। फिर है आगे साइकिल में हवा भरना, साइकिल में किस प्रकार हवा भरते हैं उसका अभिनय आपको करना है। गन्ना चूसना, गन्ने चूसने के आपको अभिनय करना है। फिर है पानी भरने के लिए हैंडपंप हिलाना। हैंडपंप से जब पानी भरते हैं तो किस प्रकार भरते हैं हम? हैंडपंप का जो हैंडल होता है उसे क्या करते हैं, ऊपर नीचे करते हैं। तो उस प्रकार को आपको, उस प्रकार की आपको एक्टिंग करनी है, अभिनय करना। फिर है लड्डू खाना।
लड्डू किस प्रकार खाते हैं? तो उस प्रकार आपको एक्टिंग करनी है। ठीक है? तो आपको ये अभिनय करना है, फिर प्रश्न दो के अंदर मौखिक वर्णन करना है चित्र का, फिर प्रश्न एक में आपको शब्द का उच्चार करना है, शब्द पढ़ना है। ठीक है? तो आज हम इकाई आठ में यहाँ तक करेंगे। आगे का जो है हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.